नंबर एक, कोई भी खट्टी चीज़ खाने के बाद पानी ना पिए, इससे पेट में सूजन हो सकती है। नंबर दो, रोज़ाना एक चम्मच मेथी दाना को भिगोकर सेवन करने से शुगर धीरे धीरे कम होने लगता है। नंबर तीन, जो लोग खाना जल्दबाजी में खाते हैं उनको खाना अच्छे से हजम नहीं होता और पेट की बीमारियां हो जाती है। नंबर चार, जो औरतें अपने सिर पर कद्दू का उबला हुआ पानी लगाती हैं उनके बाल तेजी से बढ़ते हैं। नंबर पाँच, अगर आपको चक्कर आने लगे तो पानी में हल्का सा काला नमक और थोड़ी सी चीनी का घोल बनाकर पिए, इससे चक्कर आना बंद हो जाएगा। नंबर छः, अगर नाक में कुछ फंस जाए तो तंबाकू सूंघना चाहिए, इससे छींक आती है और फंसी हुई चीज़ बाहर आ जाती है। नंबर सात, इमली और आलू बुखारे का पानी इस्तेमाल करें, इससे आपके चेहरे के कील मुहासे साफ हो जाएंगे और शरीर की चर्बी भी पिघलेगी। नंबर आठ, अगर आपके घुटनों और जोड़ों में दर्द रहता है तो आप मेथीदाना ज़रूर इस्तेमाल करें। नंबर नौ, दालचीनी और अदरक की चाय पीने से इम्यून सिस्टम मजबूत होता है। नंबर दस, सिर में दर्द हो या चक्कर आ रहा हो तो तुरंत थोड़ा सा सफ़ेद जीरा खा ले, इससे कैसा भी दर्द हो राहत मिलेगा। नंबर ग्यारह, रोज़ाना रात को सोने से पहले अपने पैरों की मालिश ज़रूर करें। नंबर बारह, गाजर का मुरब्बा सुबह के समय खाने से आंखों की रोशनी तेज होती है और दिल के लिए भी फायदेमंद होता है। बर तेरह, रात को ज़्यादा खाना न खाएं और ज़्यादा देरी से भी ना खाएं। नंबर चौदह, अगर आपको सांस लेने में दिक्कत हो तो रोज़ाना दो तीन भीगे हुए अंजीर के दाने खाएं, इससे आपको बहुत आराम मिलेगा। नंबर पंद्रह, गुलाब के फूल की पत्तियां चबाने से दांत चमकदार हो जाते हैं। नंबर सोलह, सर्दी खांसी होने पर तुलसी के पत्तों और काली मिर्च से बनी चाय पिएं, इससे बहुत आराम मिलता है। नंबर सत्रह, रात के समय उड़द की दाल का सेवन कम करें, इससे शरीर में भारीपन महसूस होता है। नंबर अठारह, अगर गर्मी की वजह से चेहरे पर दाने निकले हों तो बर्फ की टुकड़ी मल ले। नंबर उन्नीस, गर्दन पर तेल की मालिश करने से शरीर की सुस्ती दूर होती है। नंबर बीस, रात को दूध पीने के बाद कुछ भी नहीं खाना चाहिए, नहीं तो आपका हाजमा खराब हो सकता है।